राधे राधे दोस्तों दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे channel K S three Radhe Krishna Shringar को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारे सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सकें। दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, अक्सर लोगों की शिकायत रहती है कि उनके घर में सब उल्टा सीधा हो रहा है, सारे काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं, उनकी इच्छा के अनुसार कुछ भी नहीं हो रहा। अपने ही घर का माहौल इतना नकारात्मक हो गया है कि इन सबसे घुटन महसूस होती है और आप इन सबसे छुटकारा पाना चाहते हैं। आपका मन नहीं लगता है किसी काम में, मन में बुरे ख्याल आते हैं, दिन भर टेंशन बनी रहती है। चाहे वह आपके परिवार को लेकर हो या आपको बिजनेस संबंधी हो या कोई धन संबंधी, बस आपको ज़रूरत है सुबह यह दो शब्द बोलने की। दोस्तों, अगर आप भी महादेव की कृपा पाना चाहते हैं तो कमेंट्स में ज़रूर लिखें हर हर महादेव, और भगवान भोलेनाथ के लिए एक लाइक तो बनता है। जय भोलेनाथ, जय महादेव, जय महाकाल। दोस्तों, वैसे तो भोलेनाथ जरा सी सेवा पूजा से ही और एक लोटा जल अर्पित करने से ही प्रसन्न होकर अपने भक्तों पर कृपा करते हैं और उन्हें अपना चमत्कार दिखाते हैं। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे रोज सुबह उठते ही आपको यह दो शब्द बोलने हैं और इन दो शब्दों को बोलने से आपकी जो भी इच्छा है वह जरूर पूरी होगी। भगवान Shiv की आपको कृपा प्राप्त होगी। उसके लिए आपको सिर्फ ये दो शब्द बोलने हैं। बिना पूजा पाठ के यह शब्द बोलने से आपको इतना फल प्राप्त होगा कि जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, भगवान Shiv और महागौरी अपने भक्तों पे सदैव अपनी कृपा बरसाते हैं। अगर आप इन दोनों में से भी किसी एक को भी प्रसन्न कर लेते हैं जो आप अपने जीवन में चाहते हैं, यहाँ बताए जाने वाले दो शब्द आप सुबह के समय जरूर बोलें। अगर आप विद्यार्थी हैं, आप बच्चे हैं, तब भी यह उपाय आप कर सकते हैं। केवल घर के बड़ों को ही नहीं, छोटे बच्चों को भी यह उपाय जरूर करना चाहिए। इससे आपका मानसिक विकास होगा और आपको परीक्षा में सफलता जरूर मिलेगी। घर के बच्चे ही नहीं, घर की स्त्रियां भी यह उपाय जरूर करें। रोज सुबह सिर्फ और सिर्फ आपको यह दो शब्द बोलने हैं और इसके लिए आपको स्नान तक भी करने की जरूरत नहीं है। हर उपाय में, भगवान की हर पूजा पाठ में आपको स्वच्छता का ख्याल रखना पड़ता है। इसके लिए आपको स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करने होते हैं और उसके बाद ही आप कोई भी पूजा पाठ या उपाय कर सकते हैं।
लेकिन आज हम आपको जो बताने वाले हैं, उसका जवाब है सिर्फ़ दो शब्द, जो कि आपको सुबह के समय बोलने हैं। अगर स्त्रियाँ यह उपाय करती हैं, आपके यहाँ कोई नई नवेली दुल्हन है, वह यह उपाय करती है तो आपके यहाँ उत्तम संतान जन्म लेगी और आपके घर के लिए बहुत भाग्यशाली सिद्ध होगी। आपका वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा हो जाएगा। आप इतने भाग्यशाली हो जाएँगे, आपको इतना सुख और सौभाग्य प्राप्त होगा जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। बड़े बुज़ुर्ग अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए, नवविवाहित दंपत्ति अपने दाम्पत्य सुख के लिए, व्यापारी वर्ग व्यापार में उन्नति के लिए और जो व्यक्ति रोज़गार कर रहे हैं यानी जॉब कर रहे हैं अपनी जॉब में प्रमोशन के लिए, घर की स्त्रियाँ घर में धन प्राप्ति के लिए, अगर कोई व्यक्ति अपने जीवन में उन्नति के लिए, अपनी मनोकामनाओं की इच्छाओं की पूर्ति के लिए कोई उपाय करना चाहता है तो वह रोज सुबह के समय इस इच्छा पूर्ति उपाय को, यानी कि इन दो शब्दों को ज़रूर बोलें। निश्चित तौर से भगवान भोलेनाथ की कृपा से उनकी सभी इच्छाएँ ज़रूर पूरी होंगी। भगवान भोलेनाथ और माता गौरी का कृपा आशीर्वाद उसको ज़रूर प्राप्त होता है। जीवन के हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। परिवार के सभी व्यक्तियों में प्रेम रहता है। घर में सुख, शांति और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों, इन दो शब्दों को बोलने के बाद आप अपने जीवन में बदलाव स्वयं महसूस करेंगे। आपको लगेगा आपके जीवन से गरीबी और दरिद्रता का धीरे धीरे नाश हो रहा है। आपको सकारात्मक सोच अपने जीवन में सकारात्मक बदलाव महसूस होंगे। दोस्तों, अगर छोटे बच्चे यह शब्द ना बोल सकें तो उनकी माएँ अपने बच्चों के मानसिक विकास के लिए, बच्चों के जीवन में खुशी और सुख के लिए भी यह दो शब्द बच्चों के लिए सुबह सुबह बोल सकती हैं। दोस्तों, उसके लिए आपको करना बस इतना है कि आपको सुबह उठकर देवताओं का ध्यान करना चाहिए। आपको अपने दिन की शुरुआत देवी देवताओं के पूजा पाठ से ही करनी चाहिए, ताकि आपको उसका सही और शुभ फल मिले, आपको अपने जीवन में अच्छे काम देखने को मिले। दोस्तों, हमारे इष्ट देवी देवताओं की रोज सुबह पूजा आराधना करने से होता यह है कि हमारे जीवन में कोई दुख आने वाले होते हैं तो उनकी कृपा से वह दुख सुख में परिवर्तित हो जाते हैं। कई बार तो हमें ऐसा महसूस होता है कि हमारे जीवन में ऐसा चमत्कार हो गया है जिसकी हमने कभी कल्पना भी नहीं की थी। बहुत ही विषम परिस्थितियों में यानी बुरी परिस्थितियों में फंसने के बाद भी उसमें से अचानक ही बाहर निकल आते हैं। यह होता इसलिए है क्योंकि हम सुबह सुबह जब अपने देवी देवताओं का ध्यान करते हैं तो वह सदा हम पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रहते हैं और हमारे मार्ग को प्रशस्त करते हैं, यानी कि हमारे आगे चल चलकर हमारी रक्षा करते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको करना बस इतना है कि आप रोज सुबह उठकर दो शब्द बोलें। दो शब्द हैं ओम जूम सहा। मंत्र है ओम जूम सहा। यह लघु महामृत्युंजय मंत्र है। इस मंत्र के जाप से आपके कुंडली में भी अगर कोई दोष है तो उसमें भी कमी आती है। इसके अलावा अपने दोनों हाथों की हथेलियों को जोड़कर भी आपको इस मंत्र का जाप करना चाहिए। मंत्र है कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तो गोविंद, प्रभाते कर दर्शनम। आप चाहें तो दोनों में से कोई एक उपाय भी कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो दोनों उपाय भी कर सकते हैं। इस मंत्र का अर्थ है हाथ के अग्रभाग में माँ लक्ष्मी, मध्य भाग में माँ सरस्वती, मूल में गोविंद का वास होता है और वह हमारे सारे कार्य बनाते हैं। इसी तरह हमें अपनी हर सुबह की शुरुआत करनी चाहिए ताकि हमारा समय अच्छा बीते। दोस्तों तो बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने मित्रों रिश्तेदारों में से शेयर ज़रूर करें ताकि वह भी हर सुबह यह उपाय करके इससे लाभ प्राप्त कर सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए और इसके लिए हमारे channel K S three Radhe Krishna Shringar को सब्सक्राइब करना ना।
भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.